Hello friends, I welcome you on this tutorial video. और आज इस वीडियो में आपको magnetic field निकालना सिखाऊंगा outside the infinite long current carrying conductor. तो चलिए शुरू करते हैं और यहाँ पर हम ampere circuital law का यूज़ करेंगे magnetic field निकालने के लिए। सो, ये एक infinite long current carrying conductor है जिसमें I current flow हो रहा है। अब इस वायर से परपेंडिकुलरली आर डिस्टेंस पे हमें इस पॉइंट इस पॉइंट पी पर मान लेते हैं जो magnetic field निकालेंगे वो बी के बराबर होगी। और magnetic field निकालने के लिए हम यहाँ पर ampere circuital law use करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं ampere circuital law लिख रहा हूँ। It is line integral of B vector dot D L vector equals to mu zero times net current enclosed. अब ये जो ampere circuital law है इसे लगाना कैसे है, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। और जब आप इसका जो एम्पीरियन लूप होता है वो आप डिसाइड करना सीख जाओ तो आप बहुत से ऐसे जो प्रॉब्लम है, बहुत से टफ और कॉम्प्लिकेटेड केसेस है, उन सभी के आप एम्पीरियन लूप डिसाइड कर पाओ तो magnetic field बड़ी ईजिली निकल जाएगी। ओके, तो वैसे तो ये जो derivation है वो बहुत छोटा है, पर क्या-क्या हम यहाँ से सीख सकते हैं वो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले एम्पीरियन लूप का सिलेक्शन आप सीखेंगे, उसके बाद ये जो डॉट प्रोडक्ट है B vector dot D L vector, इसकी यूटिलिटी क्या है वो भी हम यहाँ पर देखने को मिलेगी। ओके, और एक बार आप इस पर्टिकुलर केस के लिए magnetic field निकालना सीख जाएंगे तो बाकी के जो केसेस होते हैं वो समझने आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएंगे। अब ये जो वायर है इसे हम टॉप से देख रहे हैं। टॉप से जब हम देखेंगे तो करंट हमें हमारी तरफ आता हुआ दिखेगा, मतलब आउट ऑफ द पेपर हमें आता हुआ दिखेगा, जो कि मैंने यहाँ पर सर्कल के अंदर डॉट से रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब क्या है, जो करंट है वो पेपर से बाहर की तरफ आ रहा है। ये तो हो गई पहली बात। अब सेकंड, हमें एम्पीरियन लूप सिलेक्ट करना है और उससे भी पहले जो magnetic field है वो हमें इस वायर से आर डिस्टेंस पे कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम एम्पीरियन लूप बनाएंगे जो कि आर डिस्टेंस दूर यहाँ पर हमें दिखेगा। सो ये मैंने जो बड़ा सर्कल है वो एम्पीरियन लूप बनाया है।
ठीक है, और हम देख सकते हैं कि वायर से हम कहीं पे भी देखें इस लूप के ऊपर तो उसका डिस्टेंस वायर से लूप पे किसी भी पॉइंट पे और उसका डिस्टेंस वायर से सब डिस्टेंस सेम होंगे, हमने सर्कल लिया है तो। और अगर डिस्टेंस सेम है तो किसी भी पॉइंट पे हम magnetic field निकालें उन सबका जो मैग्नीट्यूड है वो सेम आएगा। मतलब कि magnitude of B vector is same at any point on Amperian loop. Same किस वजह से है? क्योंकि वायर से जो डिस्टेंस है वो सेम है, तो सब जगह जो magnetic field है उसका मैग्नीट्यूड भी क्या होगा, सेम। डायरेक्शन अलग-अलग हो सकता है पर मैग्नीट्यूड जो है वो क्या होगा, सेम होगा। और राइट हैंड रूल से हम डायरेक्शन निकालें तो आपको क्या करना है, राइट हैंड रूल से magnetic field का डायरेक्शन निकालने के लिए जो थंब है आपको उसको करंट के डायरेक्शन में रखना है। तो यहाँ पर जो थंब है वो पेपर से बाहर की तरफ दिख रहा है, तो आपको आपका थंब भी जो राइट हैंड है उसका थंब आपको पेपर से बाहर की तरफ आता हुआ दिखना है, मतलब आपकी तरफ दिखना चाहिए वो थंब। अब आप फिंगर कर्ल करोगे तो जो फिंगर कर्ल का डायरेक्शन होगा वो डायरेक्शन magnetic field का होगा। तो अगर हम इस डायरेक्ट इस पॉइंट पे बात करें तो ये magnetic field का डायरेक्शन होगा, इस पॉइंट पे बात करें तो ये हो जाएगा magnetic field का डायरेक्शन, इस पॉइंट पे बात करें तो ये magnetic field का डायरेक्शन, इस पॉइंट पे बात करें तो ये magnetic field का डायरेक्शन, इस पॉइंट पे बात करें तो ये हो जाएगा magnetic field का डायरेक्शन। मैग्नीट्यूड सेम है पर magnetic field का जो डायरेक्शन है वो लूप के हर पॉइंट पे क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। ठीक है, ये पहली बात हो गई magnetic field की। अब इस डीएल वेक्टर की बात आती है, तो ये जो डीएल वेक्टर है ना, इस लूप पे हम एक छोटी सी लेंथ कंसीडर करें वो होता है हमारा डीएल वेक्टर। इस एम्पीरियन लूप पे आप कोई सी भी छोटी सी लेंथ कंसीडर करेंगे वो क्या होगा, डीएल वेक्टर। अब अगर हमारे पास दो वेक्टर है, ए वेक्टर और बी वेक्टर, उन दोनों का डॉट प्रोडक्ट लें तो वो होगा magnitude of A vector into magnitude of B vector into cos of theta. अगर ये ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है, उन दोनों के बीच में ये एंगल है थीटा, तो उन दोनों के बीच में जो डॉट प्रोडक्ट होगा वो होगा magnitude of A vector into magnitude of B vector into cos of theta. अब बात आती है इस फॉर्मूले को लगाने की, तो हम यहाँ पर इस सेक्शन के लिए यहाँ पर हम एक डीएल लेंथ कंसिडर कर लेते हैं जो कि ये होगी डीएल। अब सबसे पहले एंगल की बात करें तो angle between B vector and DL vector, दोनों का डायरेक्शन सेम है, तो जो एंगल है डीएल वेक्टर को मैंने यहाँ पर येलो कलर से बनाया। अब जो एंगल है, एंगल जो बी वेक्टर और डीएल वेक्टर के बीच में है वो जीरो डिग्री है, is zero degree.
तो यहाँ से हम B vector dot D L vector निकालें तो वो होगा magnitude of B vector into magnitude of D L vector into cos of zero degree. अब कॉस जीरो डिग्री क्या होता है, वन, तो B dot D L vector ये होगा magnitude of B into magnitude of D L, और कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, या हम सिंपली इसे बी इंटू डी एल लिख सकते हैं। ठीक है, डी एल मैं आपको बता चुका हूँ, एम्पीरियन लूप पे एक छोटी सी लेंथ कंसीडर कर रहे हम इनफाइटेसिमल, अ, उसकी विड्थ लेंगे तो वो होगा हमारा डी एल वेक्टर। और इस लूप के अंदर जो नेट करंट है, ओके, जो कि पेपर से बाहर की तरफ आ रहा है, वो हमारा आई एनक्लोज्ड होगा। तो आई एनक्लोज्ड ये बराबर होगा आई के, क्योंकि यहाँ पर केवल I current है जो कि पेपर से बाहर की तरफ आ रहा है। तो यहाँ पर हम बी डॉट डी एल तो निकाल चुके हैं, वो है बी इंटू डी एल के बराबर, and it is equals to mu zero into I. अब मैंने आपको क्या बोला था शुरू में कि इस लूप के ऊपर हम magnetic field देखें तो उसका जो मैग्नीट्यूड है वो इस थ्रू आउट लूप क्या रहेगा, कांस्टेंट। तो हम इस बी को इस इंटीग्रल से बाहर निकाल सकते हैं क्योंकि वो क्या है, कांस्टेंट। ठीक है, अब इस डीएल को हम इंटीग्रेट करें इस पूरे लूप के ऊपर तो वो बराबर आना चाहिए इस लूप के सरकमफेरेंस के। ओके, सो इंटीग्रल डीएल की जो वैल्यू है वो बराबर होनी चाहिए टू पाई आर के, और जो कि है इस एम्पीरियन लूप का circumference. So B into two pi capital R equals to mu zero I. और यहाँ से हम magnetic field के लिए फॉर्मूला बना चुके हैं जो कि होता है mu zero I by two pi capital R. ये आ गया magnetic field निकालने के लिए expression for, uh, magnetic field outside the infinite long current carrying conductor. Okay, so एक बार आप एम्पीरियन लूप सिलेक्ट करना सीख जाओ तो बहुत सारे प्रॉब्लम आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे, चाहे वो फ्लैट स्ट्रिप का हो या वो solenoid का हो या टोरोइड का हो, किसी का भी आप magnetic field निकाल सकते हैं। Okay, so I hope that this video will be helpful for you all. और आपको वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड होए आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.